नमस्कार, स्वागत है आपका filmibeat में। आपके साथ मैं हूं दीपिका नयाल। Karan Johar के प्रोडक्शन हाउस Dharma Production में बीती रात आग लगी, जिसके बाद भारी नुकसान की खबर आई। आपको बता दें कि Karan Johar का प्रोडक्शन हाउस गोरेगांव मुंबई में बना है। रिपोर्ट के मुताबिक 30 अप्रैल की रात 2:30 के आसपास Dharma Production हाउस के godown में आग लग गई, जिससे वहां मौजूद किताबें, कॉस्ट्यूम और प्रॉप सब कुछ जलकर खाक हो गए। डीएनए की रिपोर्ट के मुताबिक Dharma Production के godown में सबसे पहले आग लगी। इसके बाद तीसरे फ्लोर तक आग तेजी से फैल गई। हादसे की खबर मिलते ही 12 दमकल की गाड़ियों ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। घटना की कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रही हैं। सूत्रों के मुताबिक गोरेगांव के कामा इंडस्ट्रियल एस्टेट स्थित Dharma Production के गोदाम में मंगलवार रात 2:30 बजे आग लगी। सबसे पहले ये आग पहले माले पर लगी और तेजी से फैलकर दूसरे और फिर तीसरे फ्लोर तक जा पहुंची। ये लेवल 3 फायर थी, जिसमें बिल्डिंग को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। godown में Dharma Production की पुरानी और अपकमिंग फिल्मों के कॉस्ट्यूम स्टोर में रखे थे, लेकिन आग लगने के बाद सब कुछ जलकर खाक होने की बात कही जा रही है। इस हादसे के बाद ये भी डर है कि आने वाली फिल्मों से जुड़ी चीजें आग में खाक हो गई होगी। फिलहाल हादसे में हुए नुकसान का अभी तक अंदाजा नहीं लगाया जा सका है। Karan Johar के प्रोडक्शन हाउस में लगी आग की वजह से पूरी टीम काफी ज्यादा अपसेट है। आपको बता दें कि Dharma Production तले बनी film student of the year 2 10 मई को रिलीज होने वाली है। इस फिल्म से Karan Johar, तारा सुतारिया, Ananya Pandey को लॉन्च कर रहे हैं। फिल्म के दूसरा गाना Hookup Song को 30 अप्रैल को रिलीज किया गया है। इससे पहले Karan Johar की Kalank भी रिलीज हुई थी, जिसे कि क्रिटिक्स ने सिरे से नकार दिया था। बॉक्स ऑफिस पर भी फिल्म कोई खास कमाल नहीं दिखा पाई थी। बहरहाल अब Karan Johar को फिर से झटका लगा है और उनके प्रोडक्शन हाउस में आग लग गई है, जिसके बाद Karan Johar भारी नुकसान में है। बहरहाल ये नुकसान कितना हुआ है और हादसे में क्या कोई हताहत हुआ है, इस बात की कोई जानकारी फिलहाल नहीं मिल पाई है। खैर, हमारे इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन बाकी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा।